Hello everyone, welcome to my channel. आज जी हम लोग सीखेंगे कि आप अपने इस तरह से गंदे हुए जो ब्लैंकेट होते हैं ना, ac comforter जिनको हम बोलते हैं, उनको कैसे वॉश करेंगे इस automaticwashingmachine में। तो सबसे पहले तो हम स्पेशल लोड पे जाएंगे। पहले आता है heavy quilt, light quilt and then आता है Towel Blanket। तो मेरे पास जो है वो Towel Blanket है, तो हम उसको वॉश करेंगे। वाटर लेवल मैंने, अ, अब यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है, 4 ही ठीक है। और सोक टाइम में 20 मिनट्स का दे रही हूँ। रिंस में इसके 2 टाइम्स रखूँगी क्योंकि हैवी चीज़ें हैं तो अच्छे से इनका सर्फ निकल जाना चाहिए। स्पिन आपको जितना अच्छा लगे आप रख सकते हैं। और पानी मैंने भर लिया था, सर्फ और साबुन दोनों मैंने ऐड किया है ताकि अच्छे से क्लीनिंग हो सके। और मशीन को थोड़ी देर चला लिया था ताकि अच्छे से सब कुछ आपस में मिल जाए। एंड then आपने इसको पॉज करके फिर आपने जो है ना अपने ब्लैंकेट या फिर कुछ भी आप धो रहे हो ना तो वो ऐड कीजिएगा, तो बहुत अच्छे से इसमें साफ़ हो जाएंगे जी। तो अब देखें मैंने इसको पॉज कर लिया था और, और इस सोक में मैंने सोप ऐड कर दिया है और डिटर्जेंट भी मैंने वैसा ही ऐड कर दिया था। अब बारी है हमारे इस हेवी चादर और जो है Towel Blanket को ऐड करने की। अच्छे से खोल खोल के ऐड कीजिएगा क्योंकि ये हैवी होते हैं तो अच्छे से आपने खोल के ऐड करने हैं तो कोई भी मसला नहीं आएगा मशीन को। ठीक है जी। तो देखें वाटर लेवल 4 भी इसके लिए ठीक ही था क्योंकि जितना खुला पानी होगा ना उतना ये अच्छे से क्लीन होंगे। लेकिन मैंने सिर्फ ये 2 ही वॉश किए थे तो बहुत अच्छे से हो गए थे वॉश। तो जी इस तरह से करके आपने अच्छे से इनको डुबो लेना है और सॉफ्टनर आपने लाजमी ऐड करना है इसमें क्योंकि अच्छी सी खुशबू के लिए और इन जो है ना Towel Blankets को नरम मुलायम रखने के लिए बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा सर्फ और भी ऐड कर लिया था और इसको छोड़ दिया था क्योंकि मशीन को सोक टाइम दिया है मैंने, तो ये सोक टाइम में भी थोड़ा बहुत चल के फिर रुक जाती है, फिर थोड़ा बहुत चल के फिर रुक जाती है ताकि, अ, जो भी हमने चीज़ धुलने डाली है वो ऊपर नीचे हो सके और अच्छे से मतलब सर्फ उसका यूज़ हो सके उसको सोक करने में भी। ये बड़ा अच्छा काम करती है मशीन। ठीक है जी। तो हम यहाँ पर आ गए थे, टाइम पूरा हो चुका था। देखें अब कितने अच्छे से क्लीन हुए, मैं आपको चेक करवाती हूँ। कितने इसके कलर्स जो है ना एकदम ब्राइट से दिखने लगे हैं, पहले कितना डल लग रहा था। मैं फ़ोटो खे-, खींचना भूल गई थी वरना मैं बिफोर और आफ्टर वाली लगा लेती। एनीवेज़ यहीं से सफाई का पता चल रहा है कि कितने अच्छे से बहुत ब्राइट हो चुके हैं माशाअल्लाह। सो I hope video समझ आ गई होगी आपको। अच्छा जी, अ, फ़िल्टर्स क्लीन करना मत भूला करें। जब भी इस तरह की कोई टॉवल वाली चीज़ वॉश कर रहे हो ना तो लाज़मी उसी वक्त कर लिया करें क्लीन, अपनी मशीन को, अ, बदबू से बचाने के लिए। और देखें सोप में से सोप भी पूरा हो चुका था। Thank you.